हेलो फ्रेंड्स तो क्या हाल है यार आप सबके मेरा नाम है प्याज्रा अगर आप नहीं हो तो वेलकम इस चैनल पर मैं पोस्ट करता हूं हर वीक दो टेक वीडियो जिसमें होती है अन्बॉक्सिंग रिव्यू या फिर होती है टेप्स और हर मंडे को मैं आपके लिए लेकर आता हूं व्लॉग इस वाली वीडियो में मैं करूंगा कंपैरिजन आइफोन 10 और एस एट का कैसे हैं दोनों फोन क्या क्या है इनकी क्वालिटी और क्या क्या खराबियां है दोनों में तो चलिए देखते हैं इस वाली वीडियो में एस एट लांच हुआ था एप्रेल 2017 मे और जो एपल का आइफोन 10 है यह लांच हुआ था सेप्टेंबर में बट मिलना शुरूआ नवेंबर 3 से तो एप्रॉक्सिमेडली साथ से आठ महीने का डिफरेंस है इन दोनों के लांच डेट में तो चले देखते हैं कैसे हैं यह वाले फोन इनका पूरा कंपैरिजन करते हाई-end स्मार्टफोन की अगर मैं बात करूं तो एपल और समसंगी डॉमिनेट करते हैं पूरी मार्केट को इनके अलावा कोई और स्मार्टफोन नहीं है जो इनको टककर दे सकता है तो देखते हैं कैसे हैं दोनों स्मार्टफोन दोनों स्मार्टफोन में मिलता है 5.8 बात करूंगा बिल्ड और डिजाइन की तो दोनों में मिलेगा फ्रेंट और बैक में आपको ग्लास वाला डिजाइन और दोनों के बस उपर आपको एक छोटी सी नॉच मिलेगी जिसके अंदर इसका सबसे इंपॉर्टन फीचर है जो है फेस आईडी तो काफी सारे सेंसर नॉच में तो यह है इसका डिजाइन चेंज से अगर मैं बात करूं एस एट की एसेट में भी आपको मिलेगी सेम स्क्रीन 5.8 इंच की आपको एसकी जो स्क्रीन आपको काफी लंबी है यह थोड़ा वाइड है वह दो स्क्रीन आपको मिलती है दोनों साइट पर न inac HU वाइदा देती है आपको तो वो चीज़ा आपको iPhone 10 में नहीं मिलेगी इसमें आपको मिलेगा dual cover वाली screen और इसकी जो screen है वो लंबी है तो जब आप एक हाथ से इस वाले phone को use करते हो तो use करना होता है बहुत ज़्यादा आसान design की चोई सबकी अपनी अपनी है यार किसी को iPhone 10 पसंद है किसी को Samsung पसंद है बट personal एगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे Samsung का design ज़्यादा पसंद है क्योंकि use करने में ज़्यादा easy है तो इस वाले अगर मैं round की बात करूँ तो मेरे लिए जीतेगा Samsung S8 क्योंकि इसमें है एक बेकार है Samsung S8 से आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी दोनों फोन को use करते हुए चाहे आप बारिश में भीग रहे हो तो भी इस फोन को कुछ नहीं होगा या accidentally आपसे गिर जाता है या फिर अगर आप swimming pool में नहाना चाहते हो इस फोन के साथ और बनाना चाहते हो एक वीडिय इसमें आपको मिलेगा dual speaker जिसको कहते है stereo speaker भी तो अगर आप बात करें फोन के साउंड की तो फोन का जो साउंड हो बहुत जादा अच्छा है iPhone 10 का और बहुत जादा loud है S8 से तो अगर आप बात करें speakers की तो वहां पे जीता है iPhone 10 यहां पे लीड है यार iPhone 10 की अगर हम बात कर है सिफ speakers की अगर मैं बात करें इंडिया की तो बहुत जादा लोग wireless जो headphones उनको यूज नहीं करते हैं क्योंकि बहुत जादा expensive है तो मेरे साब से यह वाला जो round है मैं दूंगा S8 को क्योंकि जातर जो लोग है headphones use करते हैं ना कि phone को ऐसा सुनते हैं अगर आप बस में ट्रेव headphones लो तो मुझे नहीं लगता वह वर्त है तो यह वाला जो round है यह भी जीतेगा S8 अगर मैं बात करूं headphones की अगर मैं बात करूं प्रोसेसर मैमरी और storage options की तो iPhone 10 में हमें मिलता है hexa core A11 bionic processor with 3GB of RAM S8 में हमें मिलेगा snapdragon 835 processor US market में और US के अलावा आपको मिलेगा exynos 8895 processor with 4GB of RAM अगर मैं बात करूं storage options की तो जो S8 आई आता है 64GB variant में उसके अलावा आप इसको expand कर सकते हो 256GB तक microSD के साथ iPhone 10 के जो storage options है वो है 64GB और 256GB तो मैं अगर बात करूं storage की तो storage के साप से S8 बहुत जादा अच्छा रहेगा आपके लिए क्यूंकि आप सबको पता है कि अगर आपको 64 से 256 तक जाना आई आइफोन में तो आपको बहुत जादा पैसे पे करने पड़ेंगे अगर आप इंडिय 1500 डॉलर से बहुत जादा कम में आपको मिल जाएगा 128GB का तो इस वाले राउंड में मैं देता हूँ आपको S8 विनर पर अगर मैं बात करूं बेंचमार्क की तो आपके सामने ही है scores iPhone 10 ने बुरे तरीके से हरा दिया S8 को बट इसका मतलब यह नहीं कि जो S8 है वो बहुत जा साही जीच चुक है आप scores का अगर देखोगे तो आप देखीर हो single core performance में कितना बड़ा difference है और multi-core में भी double का difference है और single core में भी तो benchmark अगर score की बात करूं तो iPhone 10 है विनर अब बात करते है screen की तो S8 में हमें मिलती है 5.8 इंच की Super AMOLED screen with a resolution of 1440 by 2960 with 570 pixels per inch और अगर मैं बात करू iPhone 10 की तो iPhone 10 में भी हमें मिलती है 5.8 इंच की Super AMOLED screen with resolution of 1125 by 2436 with 458 pixels per inch दोनों support करते है HDR दोनों में ही है difference बताना बहुत ही जादा मुझकिल है आपके सामने ही है video S8 जो है वो उसमें color saturation जादा है बट अगर मैं बात करो iPhone 10 की तो उसमें color accuracy तो ये वाले round को यार मैं डिक्लियर कर अब बात करते हैं software's की इन दोनों में कौन-कौन से software हमें मिलते हैं और कैसे हैं दोनों के दोनों use करने में और कौन सा जादा easy है use करने में और किसके साथ मिलेगा जादा फायदा तो अगर मैं बात करूँ S8 की तो S8 में हमें मिलता है Android जो की यार open source platform है तो यहां पे आप इ नहीं करना आप अपनी पसंद की theme choose कर सकते हो wall paper choose कर सकते हो या किसी भी तरीके से इसको आप use कर सकते हो जैसे हम मान लीज़िए मैंने यह theme use करनी है तो बसे थोड़ा सा time लेगा और यह अगर मैं बात करूं तो मैं देख सकता हूँ तो मैं इसको customize कर सकता हूँ किसी भी तरी इसको change कर सकते हो आपको और लगा सकते हो wall paper तो यह है customization के नाम पे तो यार अगर इस phone की बात करूं आइफोन 10 की तो अगर customization आपके लिए matter करती है तो मैं prefer करूंगा S8 तो अब बढ़ते हैं software की तरफ सबसे बड़ा जो मैं फाइदा करूंगा iPhone लेने का वो यह है कि iPhone का जो किसी में 8 चल रहा है और कई ऐसे phone है जिन में अभी तक 4.0 ही चल रहा है क्योंकि software updates जो है वो regular है किसी phone में आते हैं किसी में नहीं आते हैं तो यहां पे जो iPhone है या फिर Apple का जो आपको software department है वो बहुत जादा तगड़ा है S8 या फिर कहलो Android के मुकाबले में अगर आपको S8 म मिलती है तो जो ecosystem है apps का Apple के phones में वो बहुत ही जादा तगड़ा है जिसको Android I don't think कभी match कर पाएगा जितनी भी apps आपको मिलेंगी app store में सारी की सारी बहुत ही polished apps है कोई भी आप game खेलोगा आपके phone में आपको lag नहीं दिखेगा कोई भी app आपको ऐसे नहीं हो की all of a sudden बीच में बंद हो जाएगी तो यह वाला जो department है बहुत strong है और इसकी वज़े से जातर जो लोग है वो iPhone में move होते है Android department को छोड़ कर क्योंकि यह जो है यह बहुत strong point है iPhone का क्योंकि जो इसका ecosystem है बहुत ही अच्छी तरीके से बना हुए और उसके बाद अगर आप यूस कर रहे हो Mac, Apple TV या फिर iCloud services तो आपके सारी चीज़ों में है अपने अप मर्ज हो जाता है जो कि एक बहुत अच्छा feature है अगर आप यूस करते है एक phone आपने एक photo लिया आपके सारे phones में मिलेगी Android ने अप करना शुरू किया है पर वो इतना अच्छा नहीं है जितना की Mac है या फिर iPhones है asset productivity के साब से बहुत जादा अच्छा है क्योंकि इसमें आपको मिलती है या cover screen तो आप इसको use कर सकते हो जैसे कि आप इसको अपने साब से customize कर सकते हो कुछ भी use करने के लिए तो वो एक बहुत अच्छा feature है उसके लावा अगर मैं बात करूं दूसरे feature की तो आप इसमें यह एक बहुत ही अच्छा feature है Samsung में जो आपके Samsung के हर phone में मिल जाएगा और उसके अलावा इसकी जो screen है वो काफी लंबी है तो जब आप ऐसे double screen में काम कर रहे हो तो बहुत जादा easy आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अगर मैं बात करूं आइफोन की तो अगर आप iPhone 7 Plus से move कर करती है तो यह वाला software department है अगर मैं बात करूं अगर आपके लिए customization बहुत जादा matter करती है तो मैं कहूंगा S8 और अगर आपको एक बहुत ही तगड़ा ecosystem apps का और आपको ऐसा phone जो बिलकुल hang नहीं होता और बहुत अच्छी performance है तो मैं recommend करूंगा आपको iPhone 10 अब आते है कैमरा पर तो camera की अगर मैं बात करूं जो Samsung का S8 है इसमें हमें मिलता है 12MP का camera aperture इसमें हमें मिलेगा 1.7 का अगर मैं बात करूं आइफोन की तो इसका जो camera setup हो बहुत ही different है Samsung के मुकाबले में इसमें हमें यहां पर मिलते है 2 lens 12MP की एक है wild lens जिसका aperture जो है 1.8 और एक मिलता है हमें teleph जिसका aperture जो हमें मिलेगा वो मिलेगा 2.8 का तो जो telephoto lens है यार वो इसलिए यूज करते हैं जो कि इसमें मिलता है optical zoom 2x का और उसके अलावा जो special effects हमें मिलते हैं portrait में वो भी हम यूज कर पाते है telephoto lens के विज़ से अगर बात करूं front facing camera की तो S8 में मिलेगा 8MP का front facing camera और iPhone 10 के अगर मैं बात करूं तो इसमें मिलता है 7MP का front facing camera जिसके अंदर है two depth technology जिसकी वजह से हम खीच पाते है portrait photos जो कि इस बार नया लांच वा iPhone 8 और iPhone 10 में दोनों ही phones में picture quality बहुत जादा अच्छी मिलेगी आप differentiate नहीं कर पाऊगे क्योंकि हम सब एक average consumers है हम लोग कोई बहुत recording की तो यहां पर iPhone 10 बहुत बुरी तरीके से हरा रहा है Samsung S8 को इसमें हमें मिलती है 4K recording 24 30 fps और 60 fps में और S8 में हमें मिलती है 4K recording सिफ 30 fps में बहुत ही जादा advantage है iPhone 10 का क्योंकि हम उसमें shoot कर सकते है 60 fps में जब आप post production में slow motion करते हो तो बहुत जादा फरक परता है frame rate से तो यहां पर अगर मैं video recording की बात करूं तो iPhone 10 की video recording capabilities बहुत जादा strong है S8 के मुकाबले में अगर मैं बात करूँ slow motion की तो जो iPhone 10 है यह shoot कर सकता है full HD में 240 fps में slow motion S8 जो है यार वो shoot कर सकता है slow motion बट वो करेगा 720 pixels में 240 fps में तो वो जो resolution है वो काम हो जाएगा तो यहां पर जो winner है वो है iPhone 10 दोनों ही फोन के जो camera है वो बहुत ही कमाल के camera है यार आपको बिल्कुल भी फरक नहीं बड़े क्योंकि हम सब यार average consumers है मैं पहले भी बोल चुका हूं तो दोनों ही फोन के जो camera है वो बहुत जादा अच्छे है और 4K यार मुझे नहीं लगता है इंडिया में इतने जादा लोग यूस करते हैं क्योंकि ना तो हमार पास इतनी जादा हाई स्पीड्स है इंटरनेट की अगर हैं तो वो बहुत जादा महिंगी है जो कि 90% मेरे जैसे लोग तो फोर नहीं कर पाते तो 4K अग भूल जाओ तो फोल एजडी के अगर हम बात करें तो यार दोनों फोन फो इस फोन के कैमरा जो है वो बिल्कुल बराबर हैं तो मैं इस वाले राउंड को करता हूं डॉद करते हैं सेक्योरिटी फीचर के इन दोनों फोन्स मैं आइपून 10 में हमें मिलता है यार तो पाफ दा लाइन फेस डी जिसको माना जाता है वन-ः बेस से को माना जाता है और म स्कैनर मिलता है और उसके लावा जो नॉर्मल हमारा पिन वाला सिस्टम है वो मिलता है बट सैमसंग खुद प्रेफर नहीं करता फेस रिकोनाइजेशन को क्योंकि वो इतना जादा रिलाइबल है जब आप उसको सेट भी करने लगए तो आपको नोटिफिकेशन देगा कि या इसमें है बहुत जादा सिक्यूरिटी फीचर कंपेर करूं अगर आइफोन 10 के मुकाबले में तो अगर बैटरी लाइफ की बात करें तो आइफोन 10 की बैटरी लाइफ है जादा एस एट से थोड़ी सी जादा फरक नहीं पड़ेगा आदे घंटे का फरक पड़ेगा दोन ह यह वाला अगर मैं राउंड की बात करूं तो मैं दोंगा यार एस एट को क्योंकि इतना जादा फरक निया बैटरी का दोनों में मिलता है वायलेस चार्जर और फास्ट चार्जर आपको मिलेगा बॉक्स में बहुती कम कीमत वाला फोन है अगर मैं बात करूं आइफोन 10 के तो अच्छा डिजाइन है मेरे साब से देखने में आइफोन 10 से भी जादा अच्छा है इसमें हमें मिलेगी बैटर कस्टमाइजेशन अब बहुत अच्छे से ओपन सोर्स प्लैटफॉर्स एंड्रोइड का तो आप किसी भी तरीके से अपने फोन को कस्टमाइज कर सकते हो theme डाल सकते हो icon change कर सकते हो वो एक बहुत अच्छा फीचर है और हम इसमें मिलता है headphone jack जो कि आप मेंसे बहुत ज्यादा लोगों की complaint है यार headphone jack चाहिए headphone jack चाहिए तो S8 है आपके लिए क्योंकि इसमें headphone jack flip side पे अगर मैं बात करूँ iPhone 10 की तो iPhone 10 में हमें मिलता है dual camera वाला setup, better processor और Apple का जो एक बहुत ही strong ecosystem apps का वो हमें मिलेगा iPhone 10 में अगर मैं बात करूँ अपने review की तो मेरे साब से S8 है value for money क्योंकि इसकी जो खीमत है 53,900 जो की बहुत ही काम है iPhone 10 के 89,000 के price tag के मुकाबले में अगर मैं बात करूँ US के price rates की तो iPhone 10 आपको मिलेगा $1,000 का और जो S8 है यह आपको मिल जाएगा 700 का बट अभी कुछ deals चलें जिसमें 500 का भी मिल रहा है तो आधे दाम में आपको एक ऐसी चीज मिलेगी जो बहुत सारे factors में iPhone 10 से भी जादा अच्छी है बट अगर आप एक Apple लेना चाहते हो तो iPhone 10 से भी आप निराश नहीं होगे क्योंकि Apple का phone है यार तो obviously महंगा तो होना बनता ही है बट वह चीज मैटर नहीं करती क्योंकि जिसने Apple लेना उसने Apple लेना ही लेना है से iPhone 10 में जाते हो तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी दोनों ही phone बहुत ही कमाल के हैं अभी आपका personal preference है आप कौन सा वाला चूज करते हो मुझे आप comments में बताओ आप कौन सा वाला phone लेना पसंद करोगे S8 या फिर iPhone 10 तो यह था comparison iPhone 10 और S8 का मुझे comments में बताइए आपको कैसी लगी यह वाली वीडियो अगर अच्छी लगी तो like और share करना बिलकुल मत भूलेगा और मेरे चैनल पर एक giveaway contest चल रहा है जिसमें मैं giveaway कर रहा हूँ एक Xbox One X rules बहुत ही simple हैं आपको subscribe करना है मेरे चैनल को comment करना है जितने ज़्यादा वीडियो पर आप comment करोगे उतने ज़्यादा आपके chances होंगे Xbox One X को जीतने के मैं declare करूँगा winner जब हो जाएंगे मेरे 10,000 subscribers तो जादा से ज़्यादा share कीजे मेरी वीडियो को like कीजे comment कीजे जितना जादा आप share करोगे उतना जल्दी मेरे होंगे 10,000 subscriber और आपको मिलेगा एक Xbox One X और उसके इलावा जब मेरा हो जाएगा 10,000 subscriber वाला target पूरा तो मैं announce करू एक iPhone X तो जल्दी से कर दो मेरे 10,000 subscriber अब मैं आप से मिलता हूँ next video में take care bye bye